हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं सेमी फोंडाण्ट केक, जिसके लिए यहाँ पे हम एक थीम केक बना रहे हैं और यहाँ पे हमें एक बेड का शेप बनाना है केक से। तो यहाँ मैंने रेक्टेंगुलर शेप का ये केक ले लिया है, चॉकलेट केक। ऊपर का हम लेयर निकाल देंगे और इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ हम चॉकलेट सिरप डाल रहे हैं। चॉकलेट सिरप के लिए 1 चम्मच आपको चॉकलेट सिरप लेना है और 2-3 चम्मच पानी लेना है। तो और यहाँ पे मैं गनाश लगा रही हूँ इस पे। गनाश को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और ये दूसरा लेयर भी हम लगा देंगे। यहाँ भी हम गनाश लगा देंगे। ये हम फुली फोंडाण्ट केक नहीं बना रहे हैं। फुली फोंडाण्ट में फोंडाण्ट को पूरा कवर करते हैं। यहाँ पे बस हम कुछ टॉपर्स हम इस पे बनाएंगे। तो यहाँ मैंने केक कंप्लीट कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा फिनिशिंग देंगे। यहाँ पर मैंने गर्म पानी यूज़ किया है। 1 कप में गर्म पानी ले लें और स्पैचुला को डालकर फिर आप ऐसे फिनिशिंग दे सकते हैं। अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे। यहाँ हमारा ये अच्छे से सेट हो गया है केक। अब हम फोंडाण्ट बना लेते हैं, फोंडाण्ट टॉपर्स। तो यहाँ मैंने पहले वाइट फोंडाण्ट ले लिया है। फोंडाण्ट आपको रेडीमेड मिल जाएगा, जहाँ पे आपको केक का सामान मिलता है वहाँ पे आपको फोंडाण्ट मिल जाएगा। ये छोटे भी पैक्स में आते हैं। तो यहाँ मैं थोड़ा सा थिक एक रोल कर रही हूँ फोंडाण्ट को। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। और थोड़ा हम रेक्टेंगल शेप का ये निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने ये फ़ोन के लिए ये इतना बड़ा शेप का ये कर लिया है, फोंडाण्ट कट कर लिया है। अब ये लैपटॉप की स्क्रीन हम बनाएंगे, उसके लिए हमने ये एक निकाल लिया है। अब यहाँ ब्लू फोंडाण्ट ले रहे हैं हम। ब्लू फोंडाण्ट से हम जो हमारा बेड बना रहे हैं, बेड के पीछे का हम लोग जो होता है कवर, उसको पीछे से कवर करेंगे।
तो आपके जो केक का साइज़ है उसी साइज़ से हमको इसका पीछे का बैक लेना है, बैक जिससे हम कवर करेंगे। यहाँ स्केल से हम थोड़ा इसको मार्क कर रहे हैं, तो इसे भी हम रख देंगे अलग। ये सब चीज़ें आपको एक दिन पहले बनाकर रखनी है। जब आपका केक रहता है, जिस दिन आपको केक बनाना है उसके एक दिन पहले आपको ये सब चीज़ें बना के रखनी है और इसे अच्छे से ड्राई होने देना है। ड्राई होने के बाद ही आपको केक पर सेट करना है। तो अब यहाँ पे और कुछ बना लेते हैं हम। यहाँ पे हम बुक्स बना रहे हैं, छोटी छोटी बुक्स बनानी है हमें। और अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपको सेम डे केक बनाना है, सेम डे ही आपको ये सब फिगरिन्स बनाने हैं, टॉपर्स बनाने हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा टाइलोस पाउडर मिक्स करके बना सकते हैं, उससे जल्दी ये ड्राई हो जाता है। रेनी सीज़न में जल्दी fondant ड्राई नहीं होता है, उसके लिए आप एक येलो लाइट ले लीजिए। येलो लाइट लगा के आप थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके उसमें आप इसको नीचे रख सकते हैं, ताकि जिससे ज़्यादा हीट भी ना लगे और एकदम मतलब पास में भी ना हो येलो लाइट और एकदम दूर भी ना हो। हल्की हल्की इसमें आप वो हीट लगनी चाहिए, उससे भी fondant जल्दी सूख जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि अच्छे से ड्राई हो जाएं आपके टॉपर्स, उसके बाद ही आप केक पर सेट करें। आप ये सब चीज़ें केक पर, अपने क्रीम केक पर भी यूज़ कर सकते हैं, पर क्रीम केक के लिए आपको जो आप क्रीम केक बनाएंगे उसे अच्छे से चिल्ड होने दीजिए और फिर उसके बाद आप जो अपने टॉपर्स लगा रहे हैं वह जब आपको केक कट करना है या आपको डिलीवरी करनी है केक की, उसी टाइम आप वो टॉपर्स लगाइए, तो ज़्यादा फिर वो मेल्ट नहीं होगा। वो 1 घंटे तक तो रह जाते हैं वो, अगर आप अच्छे से आप उनको ड्राई करते हैं तो। ये बुक्स तो हमारी बन गई थी। अब हम यहाँ पे एक टी शर्ट बना रहे हैं।
यहाँ जीन्स बना लेते हैं हम। यहाँ शॉर्ट्स बना लिया मैंने एक। यहाँ पर हम सॉक्स बना रहे हैं। तो यहाँ हमने ये सॉक्स भी बना लिए, बुक्स और टी शर्ट्स बना ली हमने। यहाँ एक मैं बॉटल बना रही हूँ। अब यहाँ हम एक हेडफोन बना रहे हैं।
अब हमें एक ह्यूमन फिगरिन बनाना है। ये एक बॉय बना रही हूँ मैं यहाँ पे, जिसके लिए हमने ये लेग्स बनाए पहले, ये ऊपर का बॉडी बनाया। अब यहाँ मैं एक ऑरेंज जेल कलर यूज़ कर रही हूँ, वाइट कलर में एकदम एक ड्रॉप डालनी है आपको, इससे आपको स्किन कलर बन जाएगा आपका। पहले हम हैंड्स बना लेंगे। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें एक दूसरे से इसको जोड़ने के लिए यहाँ पे हमें थोड़ा वाटर यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपके पास एडिबल गम है तो आप एडिबल गम का भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप पानी से भी आप इसको चिपका सकते हैं। तो ये हमारा पूरा बॉडी भी बन गया है। अब हम फेस बना लेंगे, जिसके लिए मैंने स्किन कलर ले लिया है। ये आईज बनाएंगे हम पहले। अब हेयर्स बनाएंगे इसके। छोटे छोटे दो ईयर्स बना दिए हमने इसके। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से ड्राई होने देना है।
अब यहाँ जो हमने मोबाइल के लिए कट किया था फोंडाण्ट, इस पर हम सिल्वर डस्ट कलर हम कर रहे हैं इस पर। तो सिल्वर डस्ट कलर में मैंने थोड़ा सा वोडका मिक्स किया है। वोडका आपके पास नहीं है तो आपको केक मटेरियल शॉप पे एवेपोरेक्स मिल जाएगा, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ कुछ वेट्स भी बनाए थे मैंने। अब यहाँ केक हमारा सेट हो चुका है, तो हम यहाँ पे फोंडाण्ट अपना जो भी टॉपर्स बनाया है ये हम सब सेट करना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लोग पहले ये पीछे से लगा देते हैं कवर, तो ये फिक्स रहे इसके लिए हम यहाँ पे टूथपिक लगा देते हैं जिससे ये फिक्स रहेगा। अब हम एक कवर बना रहे हैं इसके लिए। अब यहाँ टूथपिक से हमने सेट कर दिया है हमारा ये ह्यूमन फिगरिन। इसके पीछे एक पिलो रख देते हैं। ये लैपटॉप भी मैंने सेट कर दिया है। ये सब चीज़ें जो आपको लगता है कि बिगड़ सकती हैं या मूव हो जाएंगी तो उसके लिए आप टूथपिक यूज़ करिए। बाकी सब चीज़ें आप ऐसे भी रख सकते हैं जिस तरह से मैं रख रही हूँ। और अगर कुछ ऐसा टॉपर है जिसका हिलने के चांसेस है तो आप उसके नीचे एक टूथपिक से सेट करके लगा दीजिए उसे। यहाँ सब एक एक करके हम सारी चीज़ें रख देते हैं। यहाँ भी आप थोड़ा सा वाटर यूज़ कर सकते हैं ये सब चीज़ों को चिपकाने के लिए। तो यहाँ हमारा एक सेमी fondant cake रेडी है। ये थीम केक है, आजकल थीम केक की बहुत डिमांड रहती है, तो आप इसे क्रीम केक पर भी ऐसे बना सकते हैं, बहुत देखने में अच्छा लगता है। तो आपको कैसा लगा ये मेरा केक, लाइक और शेयर करके ज़रूर बताइए मुझे। कमेंट्स कीजिए, आपको कुछ भी क्वेश्चंस है तो कमेंट्स बॉक्स में दीजिए। Thanks for watching my video, bye bye.